है जो फार हजारी बागर आप देख रहे हैं जोपर अरी बागर मेरे साथ कुछ लोग हैं विलेंस लाने वाले फिर फिर फेलेंस का ऑसु आप रहें कोरन सब जानेंगे गया है-तैक। चलाते थे वो लोगों के यहाँ बैठे मैं क्या हैлов यॉइस हैं उल्फर फाइनरे खारों कि doctrini जरे हम लों में बात किया है। धाम से पर समें लोग जबी नहीं मिलना है। हम लोग 24-7 वर्क करते हैं और हम लोग को टाइम पर पेमेंट नहीं मिलता है जिसे हम लोग आर्थिक इस्थिति पर बहुत काफी ज्यादा इसका प्रभाव पहुता है हम लोग को यहीं मांग है माने मुक्मंत्री से हेमन सरकार से और बन्ना गुपता सर से भी हम लोग को राचार रहते हम लोग इसके लिए स्टीविल सरजन को भी आवेदन दिये हुए हैं और अपायुक महोदे के पास भी हम लोग आवेदन दिये हुए हैं कि हम लोग का हम लोग का सुना जाए तो यह कौन पेमेंट देता है आपको यह नरेच्चे के लिए सरकार से टायप है यहां सब बैठे हुए हैं आप लोग यहां सब बैठे हुए हैं तो सौलों यहां नहीं नजर आ रहें काहां है उधर मैं में तुरण से अव लोग यहां पे दिय हैं डिवा दॉल्डऊब वो लोग आ रहे हैं यह अनौन परसन के लिए भी रोड में एकसिजिटेंट हो जाता है तो उनको सेवा हम लोग पहुंचाते हैं जगा तक उनको बचाने का परियास करते हैं यह जीवन दूथ है जीवन बचाने का कारी करता है और हम लोग 24-7 हमेशा ततकाल फ्रीशेवा में रहता है और हम लोग परियास करते हैं जल्डर यह जल्से़न लोग से पांच मेने मिलता था क्पैमेंट सफसर नहीं मिल रहा है पाँच महिना से पेमेंट नहीं मिल रहा तो कैसे घर चल रहा है बहुत सर दैंग इसी खराब हम लोगों को जान बचाने का काम कर रहा है जितने भी हमारे अधिकारी है यहाँ पे इंबुलेंस अधिकारी उन लोगों के परिवार चलाने का बच्चे का फीज देने का और भी परिवार चलाने का बहुत समस्याय का सामना करना पड़ रहा है इसमें आप लोग कितना टाइम जाता है जैसे मान लिजए घर से अगर निकले हैं सुबह में तो कितना बचे वापस जाते हैं हम लोग कम 12 घंटे का हम लोग ड्यूटी देते हैं यहाँ और 12 घंटे बाद में सदर छोड़ती है सदर से रैफर होता है तो लोग रीम्स पहुंचाने कारी करते हैं तो मान लिजए रात में अगर कुछ घटना घट की तो आप लोग पहुंचते हैं सर अब लोग पुरन तक पहुंचते हैं इमर्जेंशी सेवा नहीं सर हम लोग खानत तक भी छोड़ दे इड़ान्स लाइब सपोर्ड है सर उसमें बेंटिलेशन और मोनेटर का सुईधा होता है अक्सिजन का होता है अब बेसिक में है निवलाजर मसिम होता है अक्सिजन होता है और फस्ट अक सारव वेवस्ता यह है तो देखिए इनका डिमांड यह है कि पांच मैंना से वेतन नहीं मिला है और जिसके वजय से लगबख 20 इंबुलेंस बताया ना आप लोगों ने बीस एक सो आठ नंबर की इंबुलेंस जो है फ्री सर्विस जो देती है पूरे हरकंड वासिय को पूरे हजारी वागवासिय को वह अभी सर्दर अस्पताल में इन लोगों ने लाके कर दिया आप देख सकते हैं यहां पर अम्बुलेंस जो है किस तरह से खड़ी है और कारन यहीं है कि 5 महिने से जो है इनको वेतन नहीं मिला है और जो लोग इसमें कारे रथ हैं एक अम्बुलेंस में लगबख 4 लोग रहते हैं दो टेक्निशन रहते हैं और जो ड्राइवर कि अभी जो यह लोग चाहते तो नहीं है कि एमर्जंसी सर्विस जो है वो वो बादित हो लेकिन फिर भी मजबूरी में पांच महीना जब किसी को पेमेंट नहीं मिलता है तब इन्होंने कहा कि वो कदम यह उठा रहे हैं आप देख सकते हैं यहां पर जहां पर मैं खड़ा है और अभी खुझ से धर्णा पर बैठ गए हैं निमांड कर रहे हैं कि इनका जो पेमेंट है वो इन्हें लाके दिया जाए तो अभी सेदर स्पताल के गेट के बगल में ही धर्णा चल रहा है और धर्णा के बाहर 108 एंबुलेंस लगा हुआ है बहुत बहुत धन्यवाद म है फैज अन्वर जोहार अजारी बाग